आज मैं आपको हेजिंग के पांच ऐसे स्ट्रेटजीज बताऊंगा जिसके सहारे से आपके जितने भी भूतकाल में लॉस हुए सारे के सारे आपके रिकवर हो जाएंगे। याद रखिएगा ये सब के सब नायाब है, सब में प्रॉफिट होता है। सबसे पहला वाला हमारा हेजिंग का जो तौर तरीका होगा उसको बहुत ध्यान से सुनिएगा। देखिए, मार्केट में जब आप आते हैं तो बहुत सारी चीज़ें आपको प्रभावित करती है। कई बार आपको प्राइस एक्शन प्रभावित करती है, कई बार आपने कैंडलस्टिक सीखा है, बहुत कुछ आपने करके देखा है, लेकिन सबसे ज़्यादा अगर असरदार कोई स्ट्रेटेजी होता है वो हेजिंग होता है। हेजिंग इसलिए ज़्यादा असरदार होता है क्योंकि हेजिंग हेजिंग में आपको दिमाग ज़्यादा देर लगाए रखने की ज़रूरत नहीं। ऐसा नहीं कि बिल्कुल नहीं लगता, लगता है पर बहुत कम लगाने की ज़रूरत पड़ती है। दूसरी बात, हेजिंग में नुकसान का जो दायरा है वो कम होता है, प्रॉफिट का जो दायरा है वो ज़्यादा होता है। हेजिंग होता क्या है? हेजिंग मतलब होता है आप कॉल और पुट आप दोनों एक साथ खरीदते हैं। अब बहुत सारे लोग अगर नए हैं तो ये सोचेंगे इसमें हमारा फ़ायदा क्या है, या बहुत सारे लोग ये भी सोचते हैं अगर एक ऊपर जाएगा तो दूसरे का तो प्रीमियम डीके होते रहेगा, फ़ायदा कैसे होगा। बेशक आपका सवाल सही है, लेकिन इसका सही जवाब होता है कि मार्केट जैसे जैसे मान लीजिए इस बिंदु से ऊपर बढ़ रहा है, तो अगर आपने यहाँ पर कॉल और पुट दोनों लिया है तो समय के साथ मार्केट जैसा ही एक एक सीढ़ी एक एक ऊपर बढ़ता जाएगा, आपका जो प्रीमियम है कॉल का वो लगातार बढ़ता जाएगा, वो बहुत स्पीड से बढ़ेगा। वो इसलिए होगा क्योंकि हर पायदान पे उसका इंट्रिंसिक वैल्यू बढ़ते रहेगा। उसी तरीके से आपने जो यहाँ पर पुट लिया हुआ है वो घटेगा, लेकिन वो उतने तेजी से नहीं घटेगा जितने तेजी से आपका कॉल का प्रीमियम बढ़ेगा, इसलिए इसमें फायदा ज़्यादा होता है। हमारा जो पहला स्ट्रेटजी है उसके बारे में अगर मैं आपको डिस्क्राइब करूं तो आपको दो दिन लगातार कंसेक्यूटिवली दो दिन ऐसे देखने होंगे जिसमें जिस मार्केट में आपको दोनों दिन मोमेंटम दिखा। कुछ नियम है, जब तक आप नियम को फॉलो नहीं करेंगे आपको मार्केट पैसा नहीं देगा, तो नियम अति आवश्यक है। सबसे पहला मैंने आपको क्या बताया, दो ऐसे दिन जहां पे दोनों दिन आपको मार्केट ने मोमेंटम, चाहे किसी भी तरफ ऊपर दिया हो नीचे दिया, कोई फर्क नहीं पड़ता। अब ये दो दिन में दो दिन का आपको कॉमन ट्रेंड लाइन ढूंढ के निकालना है। अगर आपने ये ट्रेंड लाइन ट्रेंड लाइन निकाल दिया और दो दिन का मतलब यहाँ पे है कम से कम मार्केट में ये जो ट्रेड हुआ है ये कम से कम तीन चार दिन का हो जाना चाहिए। भले ही दो दिन का आपने यहाँ पे देखा है तो आप दो दिन बाद तीन दिन बाद भी आपको वो मौका दे सकता है। जरूरी नहीं कि तीसरे दिन देगा, हो सकता है चौथे दिन आपको उसका फायदा मिले, पांचवें दिन पर मिलेगा जरूर। बस कंडीशन क्या है, आपका दो दिन मार्केट में मोमेंटम होना चाहिए और दोनों का एक कॉमन ट्रेंड लाइन हो जा होना चाहिए।
कुछ बातें हेजिंग में सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये है कि आप हेजिंग जब करने आ रहे हैं तब मार्केट में आपको हमेशा एक बात याद रखना है कि आप इन द मनी में काम करिए, ठीक है, इन द मनी में काम करेंगे ज़्यादा बेहतर रहेगा। अब देखिए, ये मैंने आपके लिए चार्ट निकाला है, ध्यान से देखिए। 5 तारीख और 6 तारीख का आप मार्केट देखिए, अगस्त महीने की बातें हो रही है ये। 5 तारीख को भी मार्केट में बहुत बढ़िया मार्केट ने यहाँ पे डाउन ट्रेंड दिया था। 6 तारीख को भी हम यही देखते हैं। तो 5 और 6 तारीख में सबसे पहला यहाँ पे हम क्या कॉमन है कि दोनों दिन ट्रेंडिंग था, मार्केट डाउन ट्रेंड था। अब मैंने आपको क्या कहा, दोनों का आपको कम से कम यहाँ पे ट्रेंड लाइन निकाल के रखना है। साथ में मैंने आपको ये कहा कि ये जरूरी नहीं कि आपको अगले दिन ट्रेड मिले, हो सकता है 2-3 दिन बाद मिले, पर मिलेगा जरूर। अब देखिए 9 तारीख को क्या होता है। 9 तारीख को मार्केट जैसे ही इस ट्रेंड लाइन के पास आता है, मार्केट में हम गिरावट दर्ज करते हैं, गिरावट देखते हैं। तो ये वो जगह है जहां पे आप बहुत आसानी से अपने ट्रेड को एग्जीक्यूट कर सकते हैं। ट्रेड को एग्जीक्यूट करने के लिए आपका इन द मनी में होना बेहद जरूरी है। दूसरा, आप यहाँ पे जो प्रॉफिट मार्जिन है वो प्रॉफिट मार्जिन आप कितना रखेंगे, मैक्सिमम 20% रखेंगे, इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। मैक्सिमम की मैं बात कर रहा हूं। अगला, आपको 11 बजे तक आपको एग्जिट भी हो जाना है अगर आपको 20% नहीं मिलता है तो, तो की बात हो रही है। अगर नहीं मिलता है तो, अगर मिल जाए तो होल्ड करके मत रखिएगा। कई बार होता है मार्केट, जैसे इसको अगर देखते हैं 5 तारीख को, मैं एक उदाह-, आपको बस एक उदाहरण दे रहा हूं। अगर आप 5 तारीख को देखते हैं, मार्केट तुरंत बहुत कम समय के अंदर मार्केट ने बहुत बड़ा एक मोमेंटम दिया, लगभग 1000 पॉइंट मार्केट कुछ ही समय के अंदर मार्केट नीचे चला आया। तो ऐसे समय पे आपको 20% बहुत जल्दी मिल जाते हैं। तो बहुत लोग होते हैं थोड़े से लोभ आ जाते हैं, उनके, उनके अंदर लालच आ जाता है, तो वो थोड़ी देर और रुकना पसंद करते हैं। ऐसे समय पे ज़्यादा बेहतर होता है कि मार्केट रिवर्स अगर कर जाएगा तो आपका यहाँ पे प्रीमियम डीके तो होता रहेगा, बेहतर है कि आप 20% लेके मार्केट से निकल जाए। अब देखिए 2 दिन का ट्रेंड लाइन मैंने आपको दिखाया है और मैंने आपको क्या कहा, हो सकता है इसका असर आपको 3-4 दिन बाद दिखे। तो जैसे ही मार्केट 8 तारीख को बंद होता है, 9 तारीख मार्केट गैप अप खुलता है, यहाँ पर अगर आप ट्रेड लेते हैं तो मार्केट यहाँ पे आपको पैसा दे देता है। अगले दिन देखिए, ये अगला दिन का मार्केट सेम, जहां जहां से मार्केट में आपको ट्रेंड लाइन मिल रहा है मार्केट वहां से आपको पैसा देता जाएगा। देखिए इस चीज को अगर आप और भी लेके जाते आगे की ओर देखेंगे तो 20 तारीख यहाँ पे अगर आप देखते हैं तो बहुत कम डिफरेंस के साथ, एक बात याद रखिएगा कि मार्केट क्या करता है, रेजिस्टेंस के पास, सपोर्ट के पास अपना एक जोन बनाता है। तो जरूरी नहीं हर बार यहाँ पे टच हो जाए, सिर्फ टच का इंतजार मत करिए, आप 50 पॉइंट को आप बफर पॉइंट्स लेके चल सकते हैं। बैंक निफ्टी में मतलब मार्केट अगर 50 पॉइंट दूर भी है आपके ट्रेंड लाइन से, आप वहां पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं, क्योंकि मार्केट अपने इस जोन में, रेजिस्टेंस के जोन में मार्केट एंटर कर चुका होता है। तो ज़रूरी नहीं कि हर बार यहाँ पे वो ट्रेंड लाइन को छुएगा फिर ही मोमेंटम में बदलाव आएगा, ये ज़रूरी नहीं है। तो आप बेशक मार्केट में जब ट्रेंड लाइन जो गुजर रहा है, जो कई दिनों से आपने 5 तारीख को बनाया और देखिए 20 तारीख लगभग 15 दिन हो गया, फिर भी मार्केट उस ट्रेंड लाइन के पास पहुंच रहा है। तो इसका मतलब ये है कि ये ट्रेंड लाइन समय के साथ साथ बड़ा मजबूत बनते जा रहा है। तो जब जब मार्केट इसके पास पहुंचेगा, मार्केट में आप मोमेंटम देखेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे मार्केट ने आपको मोमेंटम दे दिया। यहाँ से अगर आप गिनते हैं तो ऑलमोस्ट मार्केट यहाँ पे 600 पॉइंट मार्केट ने यहाँ पे दिया था, 600 माफ कीजिएगा 600 तो नहीं है, ये लगभग 500 पॉइंट के आसपास मार्केट आपको यहाँ पर दे रहा है। ठीक है, तो ये 500 पॉइंट कभी-कभी आपको 300 पॉइंट भी हो सकता है। कहने का मतलब है अगर मार्केट आपको वहां से दे रहा है तो 20% आप लेके वहां से निकल सकते हैं। हमारा ये हो गया आपका एक तौर तरीका। दूसरा मैं आपको बताता हूं, दूसरा वाला होगा हमारा आ, जो एक्सपायरी डे होता है। देखिए एक्सपायरी डे का सबसे ज्यादा अच्छा काम करता है। एक्सपायरी डे क्यों अच्छा काम करता है उसके पीछे का पहले लॉजिक समझिए। एक्सपायरी डे के दिन हम क्या-क्या करते हैं। एक्सपायरी डे मतलब बैंक निफ्टी का एक्सपायरी कब आता है? सबसे पहला आता है वेनसडे को। लेकिन बहुत बार होता है हफ्ते के हफ्ते आप बैठे रहते हैं, 5 दिन बैठे रहते हैं, क्या कोई दूसरा काम भी किया जा सकता है एक्सपायरी को लेके? बिल्कुल किया जा सकता है। मैं आपको उदाहरण देता हूं। देखिए बैंक निफ्टी का एक्सपायरी बुधवार को है, लेकिन बैंक एक्स का एक्सपायरी कब है? वो है आपका मंडे को। और फिन निफ्टी का कब है? वो है ट्यूसडे को। ये तीनों का में सबसे ज्यादा कॉमन चीज क्या है कि तीनों के तीनों बैंक निफ्टी के चार्ट जैसा ही है ऑलमोस्ट, थोड़ा बहुत अगर किंचित मात्र अगर कोई फर्क होगा, इससे बहुत ज्यादा फर्क मार्केट में होता नहीं है। तो इसमें अगर आपको इन एक्सपायरी में अगर आपको काम करना है तो आप कैसे करेंगे, यहां पर ध्यान दीजिए। आप अगर एक्सपायरी में काम करने आते हैं तो यहां पर अगर आप बैंक, बैंक एक्स या फिन निफ्टी या बैंक निफ्टी में कर रहे हैं तो यहां पर आ, आपको एक चीज ध्यान देना है कि चार्ट आपको बैंक निफ्टी का देखना है। आप बैंक एक्स का और फिन निफ्टी का देख के उस तौर तरीके से समझ नहीं पाएंगे। तो कैसे करेंगे एक्सपायरी के दिन? बैंक निफ्टी का 400 पॉइंट का हमारा टारगेट होगा। ट्रेड कब लेंगे? मार्केट जैसा ही खुलता है और 5 मिनट हो जाता है, 5 मिनट हो जाने के साथ साथ आपको ट्रेड ले लेना है और 400 पॉइंट तक वेट करना है। चाहे मार्केट ऊपर की दिशा में ट्रेड दे या नीचे की दिशा में ट्रेड दे, आपको उससे कोई लेना देना नहीं है। सोमवार, मंगलवार, बुधवार, ये 3 दिन आप बहुत आसानी से ट्रेड ले सकते हैं। मैं दोबारा एक बार बता देता हूं, 400 पॉइंट ऊपर जाना चाहिए या 400 पॉइंट नीचे, कहीं पे भी जाए। यहां पर भी आप इन द मनी में काम करेंगे।
याद रखिए, जरूरी नहीं है कि हर बार, हाँ कभी कभार आप, अगर आप चाहे मार्केट में अगर मोमेंटम अच्छा होता है तो आउट ऑफ द मनी में जाके लिया जा सकता है, लेकिन एक्सपायरी के दिन की बात अगर करते हैं तो इन द मनी थोड़ा सा सेफेस्ट होता है। यहाँ पर 400 पॉइंट अगर आपको 11 बजे तक अगर नहीं मिलता है तो बेहतर है कि आप उस दिन एग्जिट कर जाइए। याद रखिएगा, एग्जिट करना बेहतर है, लेकिन इसमें एक रिवॉर्ड भी है। रिवॉर्ड कहाँ छुपा है सबसे पहले समझिए। अगर मार्केट आपको 11 बजे से पहले, अगर 11 साढ़े ग्यारह से पहले अगर आपको 400 पॉइंट दे रहा है तो आप दोबारा तुरंत दूसरा ट्रेड ले सकते हैं। दूसरा ट्रेड आप तुरंत ले सकते हैं और उस ट्रेड को आप 12 बजे तक होल्ड कर सकते हैं। मैं आपको उदाहरण देता हूं, आप चले आते 5 तारीख को, और भी उदाहरण दूंगा, सिर्फ 5 तारीख का ही नहीं दूंगा। आप कहेंगे सिर्फ आप सब बार बार 5 तारीख का देते हैं, ये क्या बात हुई, तो मैं आपको बार बार 5 तारीख का नहीं दूंगा। अब देखिए, ये 5 तारीख को अगर आपने ट्रेड लिया होता तो मार्केट 5 मिनट जैसे ही बीत गया, कहां पर है 5 मिनट के दौरान लगभग मार्केट 50,500 पे है। अगर मैंने आपको क्या कहा कि ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे से पहले अगर आपको 400 पॉइंट मार्केट दे देता है, मतलब 50,200 तक आएगा तो हम यहाँ से एग्जिट कर जाएंगे। तो 50,200 तो यही बन रहा है। कितने मिनट में बन रहा है, अगर मैं थोड़ा सा इसको, इस ट्रेंड लाइन को मैं यहाँ से हटा देता हूँ, इस ट्रेंड लाइन को मैं यहाँ से हटा देता हूँ, ये हट गया है ट्रेंड लाइन। अब देखिए यहाँ से अगर आपने ट्रेड लिया होता पचास हजार, माफ कीजिएगा 50,400 लिखा है, और मार्केट आपको अब आना है आपको 50,000 तक। कितने देर में मार्केट दे रहा है, 1 2 3 4 5 6 7, 7 5 7 35, मतलब 35 मिनट के अंदर आपका, आपको टारगेट मिल गया। 35 मिनट, विद इन 35 मिनट्स आपको अपना टारगेट मिल गया। अब आप क्या कर सकते हैं, आप यहाँ पे दूसरा वाला भी ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं, लेकिन ये एग्जीक्यूट करने के 1 घंटे बाद आपको वहां से एग्जिट कर, एग्जिट कर जाना है। ऐसा नहीं कि आप बहुत देर तक वेट करने वाले हैं, क्योंकि आपने मान लीजिए यहां पर आपने ट्रेड, आपने एग्जिट कर दिया, आपने दूसरा ट्रेड लिया है, तो कई बार होगा कि मार्केट यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा है, कई बार होगा कि मार्केट कंसोलिडेट नहीं करेगा लेकिन आपको फायदा भी होगा, मैं वो भी आपको दिखाऊंगा। 1 घंटे के अंदर आपको फिर एग्जिट भी कर जाना है। तो 400 पॉइंट अगर आप कैप्चर करते हैं किसी भी तरफ में, आपका फायदा कितना होता है, मैं अगर इसके बारे में बात करूं सबसे पहले तो यहाँ पे बहुत आसानी से आपका 2x का फायदा हो जाता है। एक्सपायरी के दिन बैंक एक्स, सोमवार को बैंक एक्स का रहता है और मिड कैप निफ्टी का रहता है, तो मैं बात कर रहा हूँ बैंक एक्स का, तो आपका यहाँ पे कम से कम 2 गुना फायदा हो जाएगा। कुल मिला के आप जितना भी यहाँ पे कई कई बार दो गुना से तीन गुना होता है, कभी चार गुना होता है, डिपेंड करता है मार्केट के मोमेंटम पर। क्योंकि अगर आप इन द मनी में ट्रेड कर रहे हैं तो यहाँ पे बहुत बड़ा मूव आता है, आपके प्रीमियम बड़े तेजी से बढ़ते हैं। आप अगर छह तारीख का देखेंगे तो छह तारीख को क्या हो रहा है, छह तारीख मंगलवार, फिर निफ्टी का एक्सपायरी। उसी तरीके से पांच मिनट हो गया, मान लीजिए आपने यहाँ पर पचास हजार चार सौ पे आपने ट्रेड लिया, मार्केट पचास हजार जैसी आया, आप मार्केट ने आपको यहाँ पर पैसा दे दिया। आप तुरंत वहां से और एक घंटा आप यहाँ पर रुक सकते हैं तो मार्केट आपको यहाँ से और पैसा देने के लिए तैयार हो जाता है। देखिए मार्केट कहाँ से कहाँ तक गिर गया है। तो कहने का मतलब है आपको शुरुआती दौर में अगर आप दो ट्रेड नहीं लेना चाहते, एक ट्रेड लेना चाहते तो भी काफी है, बहुत होता है, मोर देन इनफ होता है। दो ट्रेड कब कब लिया जा सकता है, अगर कोई स्पेशल दिन होता है तो उसके बारे में मैं आपको बात करूंगा, तो उस दिन आप दो ट्रेड ले सकते हैं। ज्यादातर ज्यादा बेहतर होता है कि आप एक ट्रेड ले लीजिए और फिर आप आराम से बैठिए, कोई दिक्कत नहीं है। कई बार आपका रिस्क भी आपको पैसा देता है, इस बात को याद रखिएगा। बहुत सारे लोग इसी रिस्क को सोचते हैं कि अरे ये, ये रिस्क हमारे कोई काम का नहीं है, इसमें पैसा जाता है। तो कभी-कभार पैसा कमाने के लिए रिस्क भी लेना पड़ता है। लेकिन मेरा ये अनुभव है, ये मेरा मन कहता है कि शुरुआती दौर में आपको सिंगल एक ही बार लेना चाहिए। अगर आपका प्रॉफिट हो गया फिर अपने सिस्टम को बंद कर दीजिए, अगले दिन आ जाइए। आप अगर सात तारीख को भी देखते तो भी आपको यहाँ पे मार्केट पैसा दे रहा है। अभी भी आप सिर्फ कहेंगे पाँच तारीख का आप उदाहरण दे रहे, अब मैं आपको बारह तारीख को लेके चलता हूँ इसी महीने का। अब बारह तारीख को देखिए, ये बारह तारीख को हम आ गए। बारह तारीख अगर देखेंगे तो आप अगर यहाँ से ट्रेड ले रहे हैं तो मार्केट यहाँ से पहले नीचे आया, फिर यहाँ से ऊपर चला गया। कहाँ से ऊपर जा रहा है, आप यहाँ से ले रहे पचास हज़ार तीन सौ से मार्केट चला गया पचास हज़ार सात सौ तक। तो ये कितने कम समय के अंदर आपको चार सौ पॉइंट यहाँ पे भी मिल रहा है। उसके अगले दिन की बात करते हैं, तेरह तारीख। तेरह तारीख तो और भयानक मार्केट नीचे आया। यहाँ से आप ट्रेड लेते हैं पचास हज़ार चार सौ से लेके मार्केट तो वन में नीचे गया। तो लेकिन आप अगर मैं चार सौ की बात करूं तो आपको बहुत आसानी से चार सौ पॉइंट आपको मिल रहा है। तो कुल मिला के ये जो सोमवार, मंगलवार, बुधवार का जो दिन होता है इसमें मोमेंटम जरूर आता है। हाँ, हर बार आएगा ये मोमेंटम, ये जरूरी नहीं है, बिल्कुल जरूर। इस हफ्ते की अगर बात करेंगे, सोमवार को नहीं आया, मंगलवार को नहीं आया, बुधवार मोमेंटम नहीं आया, तो अगर आप ट्रेड लेते भी हैं तो आपको सिर्फ ग्यारह बजे तक होल्ड करना है और तब तक जो नुकसान होगा, क्योंकि प्रीमियम तो डीके होगा, वो नुकसान भी आपको झेलना पड़ेगा। ये कोई दुनिया में मैं ऐसा कोई भी स्ट्रेटेजी है ही नहीं जिसमें सिर्फ प्रॉफिट ही प्रॉफिट होता है। प्रॉफिट लॉस दोनों साथ साथ चलेंगे। हाँ, दोनों का जो काउंटिंग है वो कम और ज्यादा रहेगा। ऐसे स्ट्रेटेजी में सबसे ज्यादा आपका प्रॉफिट होता है, लॉस होता है पर उसका जो मात्रा, उसका जो तादाद वो कम होता है।
अभी मैं आपको बताता हूं हमारा जो तीसरा है, तीसरे के लिए यहाँ पर हम चलते हैं वन डे टाइम फ्रेम पे। अब आप इसको ध्यान से देखिएगा, ये कब कब बनता है, ये कब मिलता है, उसको आप जरा ध्यान से सुनिएगा। मार्केट सबसे अच्छा काम ये वाला करता है जब मार्केट अपने ऑल टाइम हाई पे पहुंचता है या मार्केट किसी मेजर सपोर्ट पे पहुंचता है, उस समय ये मार्केट आपको बहुत अच्छा काम करता है। लेकिन मैं यहाँ पे ये बिल्कुल नहीं कह रहा हूँ कि आपको यहाँ पे एक्सपायरी के दिन नहीं काम करेगा, ये ये एक्सपायरी दिन के लिए नहीं है, ये आम दिनों के लिए है। तो यहाँ पर आपको होल्ड करना होता है, कम से कम एक दो तीन दिन होल्ड करना होता है। जैसे कि मार्केट अगर आप देखेंगे यहाँ पर जैसे मार्केट पहुंचा, आप मार्केट जैसे ही अपने हाई पे जब पहुंचता है, ऐसा नहीं कि मार्केट जहां बंद हो रहा है आपको वहां पर लेना है, मार्केट जब अपने हाई पे पहुंच रहा है उस वक्त आपको एक ट्रेड ले लेना है। कौन सा कॉल और पुट दोनों लेना है, इन द मनी में लेना है। और मार्केट देखिए अगले दिन मार्केट कितना सारा नीचे चले आया। अगर मैं इसको पॉइंट के हिसाब से अगर गिनूं तो मार्केट अगले दिन क्या होता है, एक बहुत बड़ा मार्केट गैप डाउन खुलता है। ये देखिए मार्केट यहाँ पे बंद हो रहा है और अगले दिन मार्केट कितना बड़ा गैप डाउन खुला। इसी तरीके से मार्क, लेकिन यहाँ का जो आपका प्रॉफिट का जो दायरा होगा वो भी सिर्फ 20% का होगा। जैसे आपको 20% मिल जाता है आप वहां से निकल जाएंगे। कभी कभार ये प्रॉफिट बहुत बड़ा हो जाता है। जैसे अगर इसी दिन को अगर देखेंगे तो मार्केट जिस तरीके से मार्केट गैप डाउन खुला, आपके बहुत बड़े पैसे बन जाते हैं। मैंने और एक बात कही कि मार्केट किसी मेजर सपोर्ट के पास जब मार्केट बंद होता है तो आप अगर देखेंगे तो ये वाला एक सपोर्ट को देखिए, ये एक मेजर सपोर्ट है। तो मार्केट जिस दिन बंद हुआ तो अगले दिन मार्केट फिर से बड़ा गैप डाउन हुआ। उसी तरीके से इस दिन को अगर देखेंगे आप, ये 2 तारीख का दिन है, मार्केट फिर से सपोर्ट के पास बंद हुआ। आप अगर होल्ड करने की ताकत रखते हैं तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि मार्केट कितना कम से कम उस दिन 700-800 पॉइंट मार्केट नीचे आया और उससे भी और नीचे गिरा था। करीबन मार्केट उस दिन 1200 पॉइंट, 5 तारीख को पूरा मिला के 1200 पॉइंट का मार्केट का डाउन ट्रेंड था। कहने का मतलब है सपोर्ट के पास से आप अगर होल्ड कर सकते हैं। अब बात आती है कि एक्सपायरी कौन सा सिलेक्ट करें। बहुत बार ये आपके मन में ये सवाल आता है कि है हम तो हेजिंग करना चाहते हैं लेकिन ये समझ में नहीं आता कि एक्सपायरी कौन सा सिलेक्ट करें। ऐसे सिचुएशन पे आपको हमेशा दो हफ्ते से दो हफ्ते वाला, मतलब मान लीजिए आज 1 तारीख है, 7 तारीख को इसका एक्सपायरी है, तो आपको लेना पड़ेगा 14 तारीख का एक्सपायरी, मतलब आगे आने वाला जो एक्सपायरी है उसके अगले हफ्ते का। आज अगर शुक्रवार है तो नेक्स्ट जो बुधवार आ रहा है वो वाला एक्सपायरी नहीं लेंगे, उसके जो अगले बुधवार आ रहा है वो वाला लेंगे। इससे क्या फर्क पड़ेगा? हाँ, प्रीमियम थोड़ा महंगा जरूर पड़ेगा, लेकिन इसमें फायदा भी आपका उसी हिसाब से होता है। लेकिन यहाँ पे मैं दोबारा रिपीट करना जरूर चाहूँगा कि यहाँ पे भी आपका 20% से ज़्यादा आपका यहाँ पे हेजिंग में प्रॉफिट से ऐसा कभी नहीं होना चाहिए कि आप प्रॉफिट के चक्कर में आप लॉस करते फिर रहे हैं। तो 20%, 15%, 10% काफ़ी हो जाता है, क्योंकि ऐसे मौके बहुत कम बनते हैं।
क्योंकि आप देखिए मेजर सपोर्ट एकदम रेजिस्टेंस के पास आप कितने बार जाएंगे, महीने, दो महीने में, तीन महीने में एक आध बार जाते हैं। सपोर्ट के पास कई बार आया जा सकता है। तो मार्केट अगर आप यहाँ पे पहुंचते भी है आपको एक मिल जाता, दोबारा मार्केट उसी सपोर्ट के पास। देखिए मैंने जो इस दिन का उदाहरण दिया, ये वाला मैंने दिन का उदाहरण दिया, आप अगर यहीं पे आके दोबारा ले लेते हैं तो मार्केट चार पांचवें दिन के छठवें दिन के बाद मार्केट आपको यहाँ पे प्रॉफिट दे रहा है। तो कई बार होल्ड करने का भी फायदा होता है। अब मैं बात करता हूं हमारे चौथे वाले Strategy की। चौथा वाला Strategy आ, साल में बहुत कम दिन के लिए आता है, लेकिन जब वो आता है बहुत बड़े-बड़े फायदे करा के चला जाता है। कुछ मैं आपको यहाँ पे सबसे पहले गिनाना चाहूंगा, जिसको हम कहते हैं बड़े इवेंट्स का नाम से हम जानते हैं, बड़े-बड़े जो इवेंट होते हैं। एक उदाहरण मैं आपको दूंगा कि ये जो रिजल्ट डे था, किसका रिजल्ट डे था? हमारे इलेक्शन का, 3 जून का। तो मार्केट में 3 जून का जो अगर आप देखेंगे तो 3 जून से पहले जिन लोगों ने खरीदारी करके रखी होगी उनको नहीं पता है। देखिए मैं आपके तीन, ये जून महीना, ये जून महीना, अब ये कौन सा तारीख है? 1 तारीख होगा शायद, 31 तारीख। मैं इस कैंडल की बात कर रहा हूँ, इस कैंडल की बात कर रहा हूँ, ये 31 तारीख का है, ठीक है। और ये जो आप कैंडल देख रही है 3 तारीख का है, बीच में 2 दिन जा रहा है, 1 तारीख और 2 तारीख, शनिवार और रविवार। ये सोमवार का कैंडल है और ये शुक्रवार का कैंडल है। एग्जिट पोल आया शनिवार या रविवार को, ऐसा कुछ आया था, और उसके हिसाब से मार्केट ने रिएक्ट किया। बीजेपी एग्जिट पोल ये बता रहा था कि बीजेपी जीतने वाली है, इस वजह से मार्केट में बड़ा सा गैप अप खुला। ये बड़ा गैप अप आपको पता है कितना था? ये गैप अप लगभग लगभग था ये 2000 पॉइंट का, 2000 पॉइंट का गैप अप था। और मार्केट में जिन लोगों ने यहां पर उस दिन निवेश किया था उनका कितना बना था? आपने अगर 1000, 10,000 भी अगर आपने उस दिन निवेश करके रखा होगा तो आपके इजीली बिना कुछ किए 7,000 बनते, मतलब सेवेंटी परसेंट, सेवेंटी परसेंट का आपका यहाँ पे प्रॉफिट था। 10,000 का 7,000 बहुत आसानी से लोगों का बन गया। ये मैंने बात की एक प्रकार की, अब मैं आपको दूसरे और प्रकार के, लेकिन आप कहेंगे सर रिजल्ट डे तो ये तो 5 साल में एक बार आता है, बेशक 5 साल में एक बार आता है, लेकिन ऐसे समय में आपका बीटीएसटी करना बेहद जरूरी हो जाता है। उसका फायदा मैं आपको बताता हूं क्यों जरूरी है, क्योंकि अगर आप ऐसे समय में बीटीएसटी करते तो जो फायदा होगा, साल भर तो आप ट्रेड करेंगे, कई बार आपके फायदे भी होंगे, कई बार नुकसान भी होंगे, लेकिन ये जो श्योर शॉट वाले जो दिन होते हैं कि भाई मेरा इसमें फायदा होगा ही होगा, नुकसान नहीं होगा, 2 रुपए मिलेंगे तो मिलेंगे जरूर, वो आपके बाकी के जो लॉस के दिन होते हैं उसमें वो मैनेज कर जाता है। अगला, जो रिजल्ट डे था, इस दिन अगर आपने यहाँ पे हेज करके रख दिया होता एक दिन पहले भी, अगर तीन तारीख को किए होते तो आपको तीन तारीख का मैं आपको थोड़ा सा थोड़ा सा मुख्तसर थोड़ा सा बताऊंगा। तीन तारीख अगर मार्केट बंद होने से पहले अगर आपने, आपने अगर ट्रेड किया होता, हेजिंग की होती, कितने रुपए का भी, पचास रुपए का, साठ रुपए का, सत्तर, अस्सी, सौ, आपको पता है कितना पहुंचा था? जब मार्केट चार जून को मार्केट बंद हुआ उस दिन, एक मैं एक्सपायरी के प्रीमियम की बात नहीं कर रहा हूं, आम दिन के प्रीमियम की बात कर रहा हूं जो उस समय चल रहा था, मतलब उसी फॉलोइंग डेज में बैंक निफ्टी का एक्सपायरी बुधवार को था और ये मंगलवार का कैंडल है। तो आपने अगर सोमवार को अगर ट्रेड किया होता बीटीएसटी, तो माफ कीजिएगा हेजिंग किया होता, तो यहाँ पे आपको कितना प्रॉफिट मिलता आपको पता है? मैंने देखा था अस्सी रुपए का प्रीमियम चला गया था तीन हजार तक, क्योंकि ये चार हजार पॉइंट का डाउनफॉल था। तो जरा सोच के देखिए अस्सी रुपए का तीन हजार का मतलब कितना होता है। सीधा सीधा मैं देख रहा हूं ये आ, कम से कम ये फोर्टी टाइम्स है, ये टेन टाइम्स भी नहीं है, ये फोर्टी टाइम्स है। तो फोर्टी टाइम्स का मतलब ये होता है एक हजार अगर आपने लगाया होता तो आपका चालीस हजार बन गया होता। सुनने में हाइपोथेटिकल लगता है, ऐसा लगता है ये ऐसा हो नहीं सकता, लेकिन लोगों ने ऐसा किया है क्योंकि उनको मालूम है कि रिजल्ट डे एक ऐसा दिन होता है जहां पे उथल पुथल होती है। तो आज नहीं, इस बात को याद रखिएगा, जब आप भविष्य में कभी भी जब ऐसा बड़ा कोई इवेंट होता है, खासकर इस तरीके का इलेक्शन होता है, तो हेज करना मत भूलिएगा, क्योंकि जिस दिन रिजल्ट डे होता है उस दिन पॉइंट्स बहुत फास्ट ऊपर नीचे बढ़ते हैं। पांच मिनट के अंदर सात सौ पॉइंट, अगले पांच मिनट के अंदर और पांच सौ पॉइंट नीचे चला आता है। इसलिए उस दिन आप दिमाग से ट्रेड नहीं कर पाएंगे, क्योंकि उस दिन सेंटिमेंटल ट्रेड होता है। लोग सेंटिमेंट के चक्कर में वहां पे खरीदते और बेचते हैं कि भाई कौन आया कौन गया, किसकी सीट आई किसकी सीट गई। इसलिए आप अगर हेजिंग करके रख देंगे, एंड ऑफ द डे आप प्रॉफिट में ही होने वाले हैं। एक दूसरा याद रखिएगा इस बात को कि रिजल्ट के एक दिन बाद आप चाहे 2019 का तारीख देख लीजिए, 2014 देख लीजिए, 2009 देख लीजिए, रिजल्ट डे के अगले दिन मार्केट में मोमेंटम होता है, चाहे वो कुछ भी हो। तो आपको करना क्या है, जैसे ही रिजल्ट डे के दिन ट्रेड हुआ, आप मार्केट खत्म हुआ, खत्म होने से पहले आप एक हेजिंग का पोजीशन बना लीजिए, कॉल पुट का, और अगले दिन मार्केट के बंद होने तक वेट करिए। आपको पता है अगले दिन भी पांच तारीख को, ये पांच तारीख का कैंडल है, मार्केट यहाँ पे 2000 पॉइंट मार्केट ऊपर चढ़ा था। तो यहाँ पे अगर आप वेट करते तो आपका कितना बड़ा फायदा हो चुका होता। चलिए ये तो हो गया रिजल्ट डे जो आपसे और बहुत समय बाद आएगा। इसके अलावा और क्या है, इसके अलावा होता है आपका आ, जो हमारा बजट डे होता है। अब बजट डे की मैं अगर बात करता हूँ तो इस साल भी अभी जुलाई महीने में तेईस तारीख को एक बजट डे था, मैं आपको दिखाता हूँ। जुलाई महीने का तेईस तारीख को ये है, इस कैंडल को देखिए, तो इस कैंडल को अगर आप देखेंगे तो मार्केट जैसे इसमें भी वही करना है यहाँ पे, लेकिन बजट, बजट डे में कभी भी एक दिन पहले पोजीशन नहीं बनाई जा सकती, क्योंकि कोई बता नहीं सकता कि मार्केट कहाँ खुलेगा। हाँ, ये ज़रूर हो सकता है कि जहाँ से मार्केट खुल रहा है आप अगर पोजीशन बना के बैठ जाते हैं, पूरा दिन होल्ड करिए और फिर मार्केट के एंड होने के बाद आप फिर आइए, फिर देखिए आपका प्रॉफिट होता ही या नहीं है। आप पाएंगे कि आपका प्रॉफिट होगा ही होगा। इसलिए बजट डे और बजट डे के बाद के दिन मोमेंटम आना तय होता है, खासकर ये जो बजट था। तो मैंने इसके बारे में मैंने वीडियो बनाया था, मैंने उसमें कहा भी था कि बजट डे में भी मोमेंटम आता है, बजट डे के बाद में भी मोमेंटम आता है। तीसरा, अब ये तो हो गया जुलाई महीने का। उसी तरीके से आप अगर फेब-, इस साल फरवरी महीने में नहीं आया, लेकिन बहुत सारे लोग अगर आप देखेंगे तो बहुत सारे लोग यहाँ पर बहुत ज़्यादा उम्मीद बनाए बैठे थे ये वाला एक तारीख को, लेकिन इस साल मार्केट ने बजट डे के दिन पैसा नहीं दिया। लेकिन आपको पता है सिर्फ बजट डे को छोड़ के अगर आप 15 तारीख के बाद से 15 तारीख 16 तारीख अगर आप यहाँ पे एक हेज कर लेते हैं तो यहाँ पर आप 100% प्रॉफिट कमा सकते हैं, 100% तक कहा जाता है। क्योंकि सिर्फ इसी, इसी साल नहीं, 2024 का नहीं, 2023 में भी मार्केट ने इसी तरीके का मोमेंटम दिया था। अगर आपने उस समय, उस समय मार्केट में मोमेंटम आया था 22-23 तारीख के बाद से, तो कुल मिला के अगर मैंने आपको जो जिस तरीके से कहा कि आपको होल्ड करना पड़ेगा, होल्ड अगर आप करते हैं 2 हफ्ते के लिए तो आपको जनवरी महीने में, ये बीच में साल के बीच में कहीं पे भी मत करिएगा, आप बुरे फंसेंगे। सिर्फ और सिर्फ जनवरी महीने 15-16 तारीख से लेके अगर आप हेज करना शुरू करते, सिर्फ वो जो 15 दिन, वो 15 दिन में मार्केट में मोमेंटम बहुत होता है, बहुत उथल-पुथल होता है, तो आपके पैसे बनने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाता है। अगला, इस तरीके से अगर आप ट्रेड करते हैं तो यकीन मानिए कि आपका ट्रेड कभी भी, हाँ ये समय के साथ साथ आप चीज़ों को और सीखेंगे, लेकिन हाँ आपके पैसे भी बनेंगे। तो ऐसे समय पे अगर आप, अम, हेज करना चाहते हैं तो बेहतर होगा कि आप शुरुआत कर लें और धीरे-धीरे आपका सारी चीज़ें सफल होता जाएगा। हमारा चौथा और माफ़ कीजिएगा पांचवा और आखिरी प्रकार है, ये ऑप्शन सेलर के लिए है। देखिए ऑप्शन सेलिंग में सबसे ज़्यादा एक नुकसान ये होता है कि अगर मार्केट बहुत जल्दी जल्दी, अ, मार्केट मोमेंटम देता है तो वहाँ पे ऑप्शन सेलर का नुकसान होता है। लेकिन ऑप्शन सेलर अगर ये सोचे कि अगर मान लीजिए कल एक्सपायरी है, कल कौन, कल का दिन कौन सा है, आ, कल का दिन तो शनिवार रहेगा, मान लीजिए आज मंगलवार है, कल बुधवार है, कल बैंक निफ्टी का एक्सपायरी है, तो आज के दिन अगर आप ऑप्शन सेलिंग करना अगर आप करते हैं तो मार्केट के बंद होने से, मंगलवार को मार्केट के बंद होने से पहले आप यहाँ पे हेज कर सकते हैं, एक कॉल और एक पुट आप सेल कर दीजिए।
अब कहेंगे कि इसका फायदा क्या होगा? इसका सबसे बड़ा फायदा मैं आपको गिनाता हूँ। जिस दिन एक्सपायरी का दिन होता है, मान लीजिए एक सौ रुपये का प्रीमियम है, ये सौ रुपये का प्रीमियम आप पाएंगे कि मार्केट में अगले ही दिन जब मार्केट एक्सपायरी के दिन मार्केट खुलता है तो वो सौ रुपये का मार्केट अगर कहीं पे भी नहीं हिलता है, फ्लैट ओपन होता है, तो भी वो पचास रुपये का आ जाता है। पचास रुपये का मतलब है वो पचास परसेंट वो डीके हो गया, फिफ्टी परसेंट डीके हो जाता है आपके खरीदे हुए प्रीमियम का। तो ये आप वहाँ पे प्रीमियम ऑप्शन सेलर प्रीमियम बेचता है, तो आप अगर सौ रुपये का खरीदेंगे बेचेंगे तो मार्केट अगले दिन वो सीधा पचास पे लेके आता है। तो आप जैसे ही सुबह अकाउंट खोलेंगे आप पाएंगे कि आपका कॉल और पुट दोनों ही ग्रीन में है, दोनों के दोनों आपको ग्रीन में दिखेंगे, जो बहुत रेयर होता है, वो एक्सपायरी के दिन होता है। तो ऐसे समय पे आपको सीधा सीधा फिफ्टी परसेंट का फायदा हो सकता है। बाकी के दिन में भी होता है, बाकी के दिन अगर मार्केट कंसोलिडेट करता है, जैसे ये हफ्ता, ये पूरा हफ्ता सोमवार से लेकर शुक्रवार तक मार्केट कैसा रहा, बिल्कुल कोजी, बिल्कुल छोटे-छोटे मार्केट ने मोमेंटम लिए हैं। तो ये हफ्ता पूरा ऑप्शन सेलर का समय था। लेकिन ये हमेशा बहुत देर तक बैंक निफ्टी बर्दाश्त नहीं करता है। लेकिन हाँ, एक्सपायरी का जो नियम है उस नियम के तहत मैं ये बात कर रहा हूँ। आप किसी दिन इसको ट्राई करके देखिएगा, चाहे किसी भी इंडेक्स में आप देखें, bank Nifty, fin Nifty, Nifty, कहीं पे भी आप देखें, आप नज़र बना के रखिएगा। अगर कोई सौ रुपये का प्रीमियम है या दो सौ रुपये का प्रीमियम, अगले दिन मार्केट में जैसे ही मार्केट खुलता है सीधा वो सौ रुपये पे आ जाता है। इसको कहते हैं प्रीमियम का एक्सट्रीम डीके होना, जो एक्सपायरी के दिन आपको दिखता है। तो इस तरीके से आप अगर आप ट्रेड करना चाहेंगे तो आपको ज़रूर उन्नति मिलेगी, आपका फायदा भी होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपसे मैं अगले वीडियो मिलता हूँ, तब तक के लिए जय हिंद।